आप देख रहे हैं जेकी नियूस टुड़े इस समय हम लोग अपसरा रोड में मौझूद हैं जब अपसरा रोड को हाई स्ट्रीट बनाया गया था इसका उट घाटन किया गया था वहां से हमने आपको सारी खबरे बताई सब कुछ अपसरा रोड से जुड़ती हुई ट्रैफिक को लेकर हर एक खबर आपको बताई तो यह अपसरा रोड के में गेट के पास ही एक शोकेस हम कहेंगे एक फाउंटेन जो है यहाँ पर बनाया गया है और गमले जो हैं यहाँ पर रखे गए है जैसे कि आपको पताई कि इनसान को जैसे पानी की जरूरत होती है खाने की जरूरत होती है तो जो पेड़ हैं उनको भी पानी की जरूरत होती है तो जैसे आप देख सकती है कि यहाँ पर जब शुरू शुरू में अपसरा रोड को बनाया गया था पिछे आप देख रहे हैं फाउंटेन यह चलता थ उसके वज़े से पानी फूल पोदों को लगता था लेकिन अब जैसे जैसे अपसारोड कहेंगे पुराना होता जा रहा है वैसे वैसे इसकी मेंटेनंस जो है वो कम होती जा रही है जैसे आप यहाँ पर यह गबले देख सकते हैं एक शोकेस के रूप में यहाँ पर चीज़े लगाई गई हैं चोटे चोटे पोदे यहाँ पर लगाई गई हैं लेकिन आप देख सकते हैं पोदे बिल्कुल सूखे हुए हैं इन में पानी बिल्कुल भी मतलब कोई डालने वा चोटे चोटे टीज हैं जे उनको हम सिनरी टीज कहते हैं उनको जो है वह घ्राटक के वह और चुछ एक बाता है अब दिन बाद गरमी ठीजा रही है तो कुछ पूल यहां पर खिले हुए दिख रहे हैं तो अगर इन पोदों को पानी ना मिले तो वह फूल हमें इस समय दिख नहीं मिलेगे तो इस समय कोई भी अधिकारी हमारी इस वीडियो को देख रहा हो तो इसके अपस जरूर जरूर जांच करें कि जैसे हम लोगों को खाना पानी की जरूरत होती है तो फल पोधे जो छोट छोटे पोधे होगे फूल के पोधे होगे या सीनरी प्लांट्स जिनको कहते हैं उनको भी जो है पानी के जरूरत होती है तो जो भी अधिकारी इसको देख रहा हो वह जरूर इस चीज पर अब बढ़ रही हैं तो रोज गर्मियों में जो है पोधों को पानी जरूर मिलना चाहीं नहीं तो यह पोधे जो हैं यह सूख जाएंगे यही आशक झाल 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 झाल